हेलो एवरिवन तो आज हम करेंगे किलास 10th साइन्स चैप्टर 4 कार्बन एंडिट कंपाउंड के पीवाई की कोश्चन्स ठीक है तो पहला कोश्चन है एन ओर्गैनिक कंपाउंड ए इस वाईली यूज इस वाईली यूज इस प्रिजरेवेटिव इनि पिकल्स ठीक है तो ज इसवाई लिघूर इंट के साथ रियक्ट करता है स्वाई स्वाई सुष साथ रियंट करता है ऐल्गैनिक हो यह छो सकता है यहां पर और जो यह है a compound क्या होगा acid होगा क्योंकि acid alcohol के साथ reject करके एस्टर को मनाता है ठीक है तो यह मैं बता हुआ identify the compound है तो कहरे यह बता है कि इसको pickles में यूज करते है तो इसका अंसर हो जाएगा identify हमारा क्या हो जाएगा इधेनों कैसिद ठीक है यह रहाए इधेनों के सिद्सको इसको में नहीं का एकितिक आसीद है और इसको is widely used as a preservative in pickles ठीक है तो इसको हम उसे करते है प्रिजरेवेटिव इन पिकल में गया इधेनों acid ठीक है और जब इथेनोग एसिड हमारा तो ए क्या हो गया हमारा इथेनोग ओार्प्त हएट क्या हो गया ही एथेनोग ऐस की भाउनल के ठीक है तो यह है हमारा इंअरा रइस्थीनोग एसिड और यह एथेनोल के साथ रियंट करें और यह दो या एस्तर बनाएगा तो यह इसका क्या है chemical equation है ठीक है यह क्या है chemical equation तो बी वाले पार्ट में आपको यह लिखने है chemical equation तो यह पार्ट 3 वाले में क्या है which gas is produced when compound A reacts with washing soda write the chemical equation तो कहरे कौन सी gas इसमें से निकलेगी और साथ में इसकी chemical equation भी लिखो ठीक है जब भी किसके साथ react करेगा washing soda के साथ react करेगा तो इसका हो जाएगा आपका answer यह रहा यह हमारा है washing soda ठीक है जब यह carbonate carbonate या hydrogen carbonate compound के साथ reaction करता है तो क्या बनता है एक तो बनता है हमारा sodium acetate यह क्या है sodium acetate बनेगा water molecule बनेगा CO2 गैस बनेगी जो पूचे कौन सी gas निकलेगी CO2 गैस इसमें से निकलती है तब जब हमारा इथेनोग acid किसी hydrogen carbonate यह carbonate के साथ react करता है तो वह washing soda भी लिखे देंगे carbonate और hydrogen carbonate भी लिखे दे सकते है ठीक है तो पहला question हो गया अब क्यारे डो था structure of simplest ketone simplest ketone यानिकी सबसे पहला जो ketone हो जाएगा है तो ketone बननाने के लिए सबसे वहले कितने carbon जाई है तू और थीरी मतलब minimum आपके पास तीन carbon तो होने चाहिए जब्याप क्या बना सकते हो ketone बना सकते हो ठीक है तो इसका आपको structure बनाना है यह बन गया है हमारा structure क्या है यह ठीक है यह बन गया है structure ketone का और ketone को हम बोलते है प्रोपेंडोन इसे प्रोपेंडोन भी बोलते हैं और ऐसी इसका नाम क्या हो जाएगा प्रोपेनोन और ऐसी टॉन ठीक है ऐसी टॉन भी स्कूम बोलते हैं तो कुश्चन है अब हमारा कुश्चन नमबर 3 वाट हैपन वेना स्मॉल पीस ओप सोडियम द्रॉप्ट इन्टू इंटि इथिनुल तो किया होगा अगर आम जब इथिनुल में क्या मिलाएंगे सोडियम मिलाएंगे तो क्या होगा तो यह आपको बलेगा यह रहां एंश यह में पेज नमबर 72 के हैं ठीक है यह रहा क्या रियक्शन विद सोडियम जब एथिनोल किसके साथ रियक्टर रहेगा सोडियम के साथ तो क्या बनाएगा सोडियम एथोकसाइड और साथ में लिखे लेगी आईडोजन तो यह भी आ सकता है विछ गैसिस प्रोडियूस वैं इतिनोल रियक्ट विद सोडियम ठीक है तो यह आ सकता है यहां से भी आपको पश्चन बन सकता है को ऊस्ट नंबर फॉर है डाइट था क्यमिकल नेम एड jun basis नइम एंड फोर्मला इप उन अफ इन फ्रोर्मिल फिनेगल लिखो और सट पी एटिकर एसिट इन वार्ट इस कोल्ड विनेगर तो यह क्या है इते नौिक और एसिटिक एसिड को हम क्या बोलते हैं विनेगर भी बोलते हैं कोश्चन नमबर आपका है फाइव वाई आड़ डिटरजेंट प्रिफर्ड ओवर सॉप और वोसिंग क्लोज इन हाड़ वाटर एक्सप्रेट तो कह रहे हैं हम डिटरजेंट को क्यों करते हैं जब हम वोसिंग करते हैं क्लोज की हाड़ वाटर के इसका अंसर भी एंस्याटि क्यों करें तो जब बहुत के साथ रियाक्ट करें तो किया होगा विचप्र हाड़ यह को बढ़ाते हैं मतलब जो हमारा हर्ट ऑफ वाटर है उसके अंदर क्या है calcium and magnesium के salt है तो soft क्या करेगी पहले उनको soft बनाने का काम करने लएगी मतलब क्लिनिक का action बाद में करेंगी पहले इसको हटाने का काम करें hence you need to use large amount of soap तो इसलिए मैं क्या चीज़ादा soft विद इस problem is overcome by using another class of compound for detergent तो इस problem को overcome करने के लिए हमने किसको यूज़ कहा है डिट्रेजेंट को डिट्रेजेंट को जनरली sodium salt of sulfony acid or ammonium salt with chloride bromide and water long hydrocarbonate ठीक है तो आपको बस इसमें क्या लिखना है इसमें आपको answer में लिखना है डिट्रेजेंट work well even with hard water because their calcium and magnesium salt are soluble in water and they do not form scum और यह water के साथ scum नहीं बनाएगा लेकिन soap क्या होती है scum बना लेती है ठीक है और दो में हमारी soap ज्यादा waste हो जाती है यह scum नहीं बनाते है डिरेकली cleaning action करता है what happen when ethyl alcohol and acetic acid react with each other in the presence of concentric H2SO4 तो फिर question वही दुबार आगया जब ethaneol हमारा ethaneol acid के साथ react करता है तो क्या बनाएगा यह वही बनाएगा sweet smelling gas तो यहीं लिखा जाएगा सब्सक्राइब क्या होगा तो यह आपको यहीं लिखना है और इसकी reaction भी आपको देना है ठीक है जो दो ती carbon does not form ionic compound भाई तो यह आपको explain करना है कि carbon ionic compound क्यों नहीं बनाता है ठीक है तो इसका अंजर देखते हैं यह तो क्या अंजर इसका तो carbon की जो अट्रमोस होती उसमें 4 electrons होते हैं तो it would gain 4 electron forming C4 negative anion अगर यह 4 electron किसी से ले लेगा तो इसका क्या बन जाएगा C4 negative anion बट it will be difficult लेगी यह भी क्या है बहुत ज्यादा difficult है क्योंकि 6 proton वाली जो nucleus है वो 10 neutral को hold नहीं रख सकती ठीक हो भी पगड़के नहीं रख सकती that is for extra electron ठीक है तो यह भी काम नहीं कर सकता है मत c4 positive anion को किसी को donate कर सकता है तो lose कर सकता है और क्या बना लेगा c4 positive c4 positive anion बना लेगा बट it will require large amount of energy to remove for electron leaving behind a carbon cation with 6 proton units nuclear soldering on to just to electron तो कहरें कि यह भी बहुत ज्यादा difficult है क्योंकि इसके लिए मैं क्या चाहिए large amount of energy चाहिए large amount of energy required to remove for electron ठीक है तो यह c4 positive data in भी नहीं बना सकता इस प्रोब्लम को overcome करने के लिए carbon overcome this problem by sharing it well as electron with other atom of carbon and with other atom of other element तो फिर carbon क्या करेगा दूसरों के साथ क्या करेगा sharing करेगा और sharing of electron को हम बोलता है covalent bonds तो इसलिए क्या बनाता है carbon हमारा सिर्फ covalent bonds ही बनाएगा यह ionic bonds नहीं बनाएगा तो इसका question यह से भी आ सकता है carbon can neither form c4 positive c4 negative but from covalent bond ही कह रहे कि इस तरह से भी इसका question आ सकता है बनके कि जो carbon है ना तो c4 positive बना सकता है ना c4 negative बना सकता है लेकिन वो covalent bond बना सकता है तो इसके reason में भी आपको यह लिखना है क्यों बना सकता है तो पहले वाले में तो structure बनाना है तो structure कैसे बनेगा तो कहरें एक unsaturated cyclic unsaturated carbon compound का नाम बताना है या तो नाम पूछेगा वह तो क्या हो जाएगा benzene और इसमें पूछा है कि इसका structure formula क्या है benzene का तो कैसे बनेगा है यह बनेगा C double bond C single bond C carbon double bond ठीक है यहां पर भी double bond आएगा तो आपको alternate पर क्या लगाना है carbon double bond यह लगए carbon double bond और जो बाकी बचेगा लें थी उसको hydrogen से पूरी कर देंगे तो यह क्या बन जाएगा हमारा यह बन गया है हमारा बैंजी क्या बन गई है बैंजी ओ ठीक है और इसका लेम क्या हो जाएगा बैंजी और formula तो इसका पता ही है कि molecular formula C6 x6 और structure यह हो गई है इसकी अब कॉस्टन नमबर 9 और इसमें यह कॉस्टन नमर 20 2019 माय है और यह 2020 माय द प्राइडर चीजनरल formula फोर homologus series of alkynes, alkynes, alkynes तो इसका general formula लिखना है में alkynes और alkyne और alkyne का and also discuss the structure of the first member of the series और इसका मेंबर जो और इसका और आपको दिखाना है ठीक है तो पहला क्या होगे alkyne alkins, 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 or alkynes ठीक है, general formula तो इसका हो जाएगा, क्या होएगा, general formula general formula क्या होगा, alkin का cn, h2n, plus 2 इसका हो जाएगा, cn, h2n और L-Kine का हो जाएगा C-N-H-2N-2 ठीक है और जो इसका first member होगा L-Kine का वो क्या हो जाएगा यहां पर क्या रखेंगे हैं 1 तो जाएगा CH4 और इसका structure क्या हो जाएगा यह हो जाएगा ठीक है L-Kine का मतलब है कार्बन और कार्बन के बीट में क्या हो वो single bond हो या फिर हो N is equal to 2 से स्टार्ट होगा तो क्या हो जाएगा C2H4 और इसका स्ट्रक्चर आप क्या बनाऊगे C double bond O H, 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 H और यह हो जाएगा, H यह हो गया, इसका भी 2 से स्टार्ट होगा, ठीक है, N is equal to 2 से क्योंकि यह हो जाएगा C2H2 और टो से स्टार्ट होगा तो जाएगा, C2H2 तो जाएगा, carbon, carbon, tipple bond, और यह होगा, तो खाल कहीं हो क्या हो जाएगा, 1st member of the series का structure भी उख दिखा दिया है, question number 10 write the I live in 1516 write number of covalent bond in molecule of the ethane तो ethane का formula क्या होता है ethane इतेन मतलब 2 carbon और यह मतलब single single bond carbon carbon के बीच तो होगय हाई hydrogen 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 क्यतना होगए 1 2 3 4 5 6 7 तो 7 हमारे क्या होगय है Covalent Bond किसमे ? Eternal में ठीक है और इसका formula भी होता है Alken के लिए formula होता है Number of Covalent Bond लिका लेका number of Covalent Bond किसमे ? Alken में ठीक है ? Alken में क्या हो जाएगा number of Covalent Bond Alken में होगा number of Hydrogen plus number of Carbon कार्बन माइनस वन अभी देखते होगा आपने दो कार्बन है ठीक है तू पलस हाइडोजन कितने सिक्स है माइनस वन क्या जाएगा एट माइनस वन आगया सैवी तो सैविन कोवेलेंट बॉंड हो गया अगर जादे बड़ा फोर्म दे रखाए तो आप डिरेक इस तरह से भी लिखाल सकते हो ठीक है और कीन के लिए कैसा हो जाएगा स्क फोर्मुला यह जोगा फोर्मवन फनमबव ओ कार्बन क्हुंड और्ब ऑफ पलस नंबर ऑ लिखल सक् produce नंमबर हो फोर्मवल एक ए लिखन उनला उफ मिलेसे आए मोस्ट इंपोर्टन है तो थैंक्यू फॉर वेटिंग अगर अच्छा लग रहा है तो फ्लीज वीडियो को लाइक कर से चैनल को सब्सक्राइब को